हाय गाइस, सो आप में से काफ़ी स्टूडेंट का मुझे मैसेज मिला है। मैसेज यही था कि समर्थ पोर्टल पे डॉक्यूमेंट फिर से री अपलोड क्यों करना है और कैसे करना है और uh, इसका क्या मतलब मैसेजेस क्यों दिए जा रहे हैं स्टूडेंट्स को, उस पर थोड़ा बात करने के लिए, ठीक है। तो पहले जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता कि ये समर्थ पोर्टल का जो भी री अपलोडिंग ऑफ डॉक्यूमेंट का प्रोसेस चल रहा है ये क्या है, वो मैं थोड़ा समझा देता हूँ। तो क्या हो रहा है कि कुछ कुछ स्टूडेंट के पास एक मैसेज जा रहा है, जिस मैसेज पे ये लिखा है you are required to provide some more detail for your registration number, जो भी है लिखा रहेगा। साथ ही साथ लिखा है log in to Assam admission dot Samarth dot A C dot in and provide details at the earliest. मतलब ये कहा जा रहा है स्टूडेंट को कि आपको कुछ और डॉक्यूमेंट, कुछ और डिटेल प्रोवाइड करना होगा अपने समर्थ पोर्टल पे, तो कृपया करके आप अपने अकाउंट पे लॉगिन कीजिए करके उधर पे जो भी डॉक्यूमेंट चाहिए या फिर जो भी डिटेल्स चाहिए वो जल्दी से जल्दी दे दे दीजिए, ठीक है। तो ये पूछा जा रहा है स्टूडेंट को। अभी जब स्टूडेंट जाके लॉगिन उधर पे कर रहे हैं तो दो दो टाइप का उधर पे आंसर मिल रहा है स्टूडेंट को। एक तो ये मतलब नॉर्मल है कि उधर पे लॉगिन करने के बाद हाँ दिखा रहा है कि डॉक्यूमेंट अपलोड कर दो फिर से, तो वो लोग करके निकल के आ रहे हैं। बाकी कुछ स्टूडेंट्स को ये भी दिखाई दे रहा है, ये जो मैसेज आपके स्क्रीन पे अभी है, there is no request for you to upload any document, you must often check this section for document reuploading, ठीक है। तो ये भी दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब क्या है, इधर पे लिखा है कि आ, मतलब जब स्टूडेंट लॉगिन कर रहा है तो दिखा रहा है कि कोई भी रिक्वेस्ट अभी आपके लिए है नहीं, लेकिन आपको ये भी साथ में कहा जा रहा है कि प्लीज़ आप आप प्लीज़ एक बार फिर से रिचेक कर लेना, ताकि आपका अगर कोई भी डॉक्यूमेंट रीअपलोड करना पड़े तो उधर पर दिखा जाएगा, मतलब दिखाई दिया जाएगा और आप उसको रीअपलोड कर लेना। अभी रीअपलोड क्यों करना है, तो सुन, सुनो, इसमें दो चीज़ है। आ, कुछ कुछ स्टूडेंट्स ने क्या किया, कुछ डॉक्यूमेंट रीअपलोड डॉक्यूमेंट अच्छे से अपलोड नहीं किया, मतलब उसका फोटो जो भी खींचा उन लोगों ने वो क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है, या फिर कुछ ऐसा है कि डॉक्यूमेंट जैसा देना था, ट्वेल्थ का मार्कशीट अगर देना था तो उसने दे दिया आधार कार्ड का फोटो, ऐसा मतलब बहुत प्रॉब्लम्स हो रहा है, स्टूडेंट्स ने किया। तो उन सब प्रॉब्लम को जब देखा गया, जब स्क्रीनिंग हुआ था, बस चल रहा है अभी स्क्रीनिंग का प्रोसेस, तो तब देखा गया कि प्रॉब्लम ऐसे ऐसे हुआ है, तो उन स्टूडेंट्स को फिर से एक बार डॉक्यूमेंट री अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है ताकि उनका एडमिशन कैंसिल ना हो। लेकिन अगर कोई भी डॉक्यूमेंट, इरिलीवेंट डॉक्यूमेंट अगर आप प्रोवाइड करते हो, then आपका जो डॉक्यूमेंट है, आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उस कॉलेज के लिए, वो शायद पूरा का पूरा कैंसिल कर दिया जाएगा। ये पहले से लिखा था समर्थ पोर्टल पे। तो आपको क्या करना चाहिए एज ए स्टूडेंट, आपको अभी क्या करना चाहिए, आपको दो चीज़ करना है, मेरे तरफ से सजेशन रहेगा। पहले ये है, ये है कि आपके पास मैसेज चाहे गया हो या फिर नहीं गया, मतलब आपके आपको मैसेज अगर मिला है नहीं मिला, फिर भी आपको दो चीज़ करना है। एक कि समर्थ पोर्टल का अकाउंट पे जाके सीधा आप लॉगिन कर लो, करने के बाद उधर पे देख लो जाके कि आपका जो भी अकाउंट है उस पर कुछ भी डॉक्यूमेंट अपलोडिंग का कुछ भी ऑप्शन आया है क्या। अगर आया है तो उस पर क्लिक करके एक बार देख लो कि कुछ भी डॉक्यूमेंट री अपलोड करने के लिए बोल रहे हैं या फिर नहीं। अगर नहीं बोल रहे then it's okay fine, no problem. अगर बोल रहे हैं then आप उधर पे जाके डायरेक्टली उस फोटो को री अपलोड कर दो। जो भी फोटो मांगेगा, जो भी चीज़ें मांगेगा, उसको प्लीज़ एक बार री अपलोड कर दो ताकि आपका एडमिशन कैंसिल ना हो। अगर आप ये नहीं करते हो then आपका जो एडमिशन है वो शायद कैंसिल हो जाए, because उधर पे लिखा था समर्थ पोर्टल पे कि कोई भी डॉक्यूमेंट, अगर कोई भी स्टूडेंट इरिलीवेंट डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करता है then उसका जो आ, मतलब एप्लीकेशन है उसका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ रिस्क मत लेना, ये थोड़ा थोड़ा छोटा सा चीज़ है, वो आप खुद भी फ़ोन से कर सकते हो, एक बार कर लो। अगर कोई भी प्रॉब्लम फर्दर होता है देन आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे मैसेज कर सकते हो। ये बार बार मैं कह रहा हूँ, आज सुबह से कह रहा हूँ कि आप मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज मत करना, व्हाट्सएप का नंबर ब्लॉक होता जा रहा है मेरा, तो इसके लिए आपका आपके लिए आप सभी के लिए Instagram Id दिया हुआ है नीचे, उस पर डायरेक्टली मैसेज करना, ठीक है। Thank you.